Hello friends, welcome to Study147. आज के वीडियो में हम Daily Current Affairs 2024 को कवर करेंगे, जिसमें 2 जनवरी 2023 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हैं, साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो भी की पॉइंट है, इनको हम डिटेल से कवर करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का हमारा इंपॉर्टेंट लेक्चर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपना स्थापना दिवस कहाँ मनाया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नागपुर में। इस बार यह जो कांग्रेस का स्थापना दिवस मनाया गया है, यह 139वां स्थापना दिवस है। यहीं पे यदि कांग्रेस की बात की जाए तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसकी स्थापना हुई थी 28 दिसंबर 1885 को और ये स्थापना ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। जब इसकी स्थापना हुई थी 1885 के अंदर, उस समय वाइसराय थे डफरिन और स्थापना के समय इसका नाम था कांग्रेस। लेकिन दादाभाई नौरोजी की सिफारिश पर इसका नाम कर दिया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। इसका पहला सम्मेलन ये 1885 के अंदर मुंबई में हुआ था, जिसके अध्यक्ष थे व्योमेश बनर्जी। और एक सौ उनतालीसवां स्थापना दिवस ये अभी हाल ही में नागपुर में मनाया गया, जिसके अध्यक्ष है मल्लिकार्जुन खड़गे। चलिए यहीं पे हम कांग्रेस के प्रमुख अधिवेशन को कवर करेंगे। 1996 के अंदर कलकत्ता अधिवेशन हुआ था, जिसके अध्यक्ष थे रहमतुल्लाह और इसमें पहली बार वंदे मातरम गाया गया। 1907 के अंदर हुआ था सूरत अधिवेशन, जिसके अध्यक्ष रास बिहारी घोष थे और इसमें नरम दल और गरम दल का विभाजन हुआ था। 1911 के अंदर कलकत्ता अधिवेशन, जिसके अध्यक्ष थे बिशन नारायण धर और इसमें पहली बार जनगणमन गाया गया। 1916 में हुआ था लखनऊ अधिवेशन, जिसके अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजुमदार और इसमें नरम दल और गरम दल ये दोनों वापस में एक हो गए थे। 1917 में कलकत्ता अधिवेशन, जिसकी पहली महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट। 1924 में हुआ था बेलगाम अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी के द्वारा की गई। 1925 में कानपुर अधिवेशन, जिसकी अध्यक्ष थी सरोजिनी नायडू और यह पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी। यदि क्वेश्चन पूछ ले कि पहली भारत पहली महिला अध्यक्ष यह तो थी एनी बेसेंट 1917 के अंदर, लेकिन पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी सरोजिनी नायडू 1925 से कानपुर अधिवेशन में। 1924 में हुआ था लाहौर अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी और यहाँ पे पहली बार पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई। 1931 में कराची अधिवेशन हुआ था, जिसमें सरदार वल्लभ भाई अध्यक्ष थे और 1938 के अंदर हरिपुरा अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में क्यूएस सस्टेनेबिलिटी रैंकिंग 2024 में शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाला भारतीय संस्थान कौन सा है?
तो राइट आंसर हो जाएगा इसमें दिल्ली यूनिवर्सिटी। ये जो क्यूएस सस्टेनेबिलिटी रैंकिंग है यह जारी की जाती है पर्यावरण के बारे में। तो क्यूएस सस्टेनेबिलिटी रैंकिंग 2024 जो कि पर्यावरण के बारे में जारी की जाती है, इसमें प्रथम नंबर पे तो है टोरंटो यूनिवर्सिटी जो कि कनाडा की है, लेकिन जो भारत की यूनिवर्सिटी है दिल्ली यूनिवर्सिटी, इसका स्थान है इसमें 220वें नंबर का। यहीं पे बात की जाए कनाडा की, इसकी राजधानी है ओटावा और सर्वाधिक तटीय सीमा वाला देश भी कनाडा है। एक है अथाबास्का झील, यह कनाडा के अंदर स्थित है और यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है ये। नेक्स्ट यहीं पे हम कुछ प्रमुख सूचकांक कवर करेंगे जिसमें भारत का स्थान क्या है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स, जिसमें भारत का स्थान है 111वां। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स है भारत का स्थान 7वां। टॉप 3 के अंदर इसमें कोई भी नहीं है, यानी कि जो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स है इसके अंदर टॉप 3 के अंदर कोई भी कंट्री नहीं है और साथ ही भारत का स्थान है इसमें 7वां। वैश्विक शांति सूचकांक में 126वां, विश्व खुशहाली सूचकांक में 126वें नंबर पे है Bharat. Global gender gap report, तो जेंडर गैप इंडेक्स में भारत का स्थान है 127वां, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में 161वां और फायर पावर इंडेक्स में है भारत का स्थान चौथे नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी का ग्लोबल क्रिकेट पार्टनर कौन बना है? तो आईसीसी का ग्लोबल क्रिकेट पार्टनर की बात की जाए तो यह बना है कोका कोला, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। यहीं पे हम बात कर लेते हैं आईसीसी की, जिसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसकी स्थापना 15 जून 1909 को हुई थी और मुख्यालय है दुबई, जो कि कहाँ पे स्थित है? संयुक्त अरब अमीरात में। इसके वर्तमान में अध्यक्ष है ग्रेग बर्कले। 2019 से लेकर 2023 तक ग्लोबल पार्टनर था आईसीसी का कोका कोला और वापस से 2024 से 2031 तक कोका कोला को वापस से इसका ग्लोबल पार्टनर बना दिया गया है। यहीं पे बात की जाए कि आईसीसी वर्ल्ड कप 2024 के विजेता यह ऑस्ट्रेलिया थी और इसने ये 6 बार खिताब जीता है। और आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 के अंदर एक अभियान चलाया गया था जिसका नाम क्या था? ठंड रख अभियान, और इसको स्प्रिट ब्रांड के द्वारा शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, YouTube channel पर 2 करोड़ सब्सक्राइबर वाले दुनिया के पहले राजनीतिक नेता कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। यहीं पे यदि बात की जाए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिले सर्वोच्च सम्मान कौन-कौन से हैं जो अभी हाल ही में मिले थे, तो ध्यान देना है जुलाई 2023 के अंदर फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान है लीजन ऑफ ऑनर, इससे इनको सम्मानित किया गया। जून 2023 में मिस्र के सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ द नाइल मिला। 2023 के अंदर मई में पापुआ न्यू गिनी का है companion of the order of Logohu, इससे इनको सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है फिजी का सर्वोच्च सम्मान companion of the order of Fiji, यह दिया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। पलाऊ गणराज्य का है एबाकल पुरस्कार। नेक्स्ट है भूटान का, जो कि 2021 के अंदर दिया गया था, जो कि कौन सा है? ड्रुक गयालपो, इनसे इनको सम्मानित किया गया। और 2020 के अंदर अमेरिका का सर्वोच्च सम्मान लीजन ऑफ मेरिट, इनसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस 2023 यह कब मनाया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 27 दिसंबर, यानी प्रतिवर्ष 27 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस मनाया जाता है। और यह दिवस पहली बार सन 2020 के अंदर मनाया था, कोरोना के आने के बाद में। तो महामारी तैयारी दिवस 27 दिसंबर को मनाया जाता है। पहली बार यह 27 दिसंबर 2020 को मनाया गया और महामारी से निपटने के लिए यह प्रतिवर्ष बनाया जाता है। यहीं पे यदि प्रमुख दिवसों की बात की जाए तो 9 जनवरी को मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस यानी कि एनआरआई दिवस। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाते हैं। 25 जनवरी को भारत पर्यटन दिवस या फिर राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। 2 फरवरी को मनाते हैं विश्व आर्द्रभूमि दिवस और 28 फरवरी को प्रतिवर्ष मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के सबरीमाला में मंडला पूजा का आयोजन हुआ है? तो मंडला पूजा ये कहाँ पे मनाई जाती है? केरल के अंदर। और सबरीमाला का मंदिर यह भी कहाँ पे स्थित है? केरल के अंदर स्थित है। तो सबरीमाला मंदिर के अंदर एक मकर विलक्कु त्योहार भी मनाया जाता है। यहीं पे यदि प्रमुख त्योहारों की बात की जाए तो सरहुल त्योहार मनाया जाता है झारखंड के अंदर, गुड़ी पर्व, खंडोबा महोत्सव ये महाराष्ट्र के अंदर, वाचवा महोत्सव या फिर बिहू पर्व यह असम में मनाया जाता है और ट्यूलिप फेस्टिवल यह जम्मू कश्मीर के अंदर मनाया जाता है। गणगौर महोत्सव हो गया, पुष्कर मेला ये राजस्थान में मनाया जाता है। हॉर्नबिल फेस्टिवल जो कि नागालैंड के अंदर मनाया जाता है। नेक्स्ट यहीं पे हम कुछ प्रमुख शास्त्रीय नृत्यों को कवर करेंगे। ध्यान देना है शास्त्रीय नृत्यों की संख्या कितनी है? टोटल 8, यानी 8 शास्त्रीय नृत्य है। पहला है भरतनाट्यम जो कि तमिलनाडु के अंदर मनाया जाता है। कथक नृत्य उत्तर प्रदेश के अंदर, कथकली है केरल का, कुचिपुड़ी यह आंध्र प्रदेश का है, ओडिसी उड़ीसा का है। मणिपुरी की बात की जाए तो मणिपुर का हो जाएगा। सतरिया यह हो जाएगा असम राज्य का, यानी असम के अंदर बनाया जाता है सतरिया शास्त्रीय नृत्य। मोहिनीअट्टम कहाँ का हो जाएगा? केरल का। नेक्स्ट यहीं पे भारतीय शास्त्रीय भाषाओं को कवर करेंगे। वर्तमान के अंदर टोटल 6 शास्त्रीय भाषा है और इनको 2004 से 2014 तक शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्रदान किया गया। चलिए बात कर लेते हैं कि प्रमुख शास्त्रीय भाषाएं कौन-कौन सी है। तो एक तो है तमिल, तमिल जिसको 2004 के अंदर शामिल किया गया, संस्कृत को 2005 में, कन्नड़ को 2008 में, तेलुगु को 2008 में, मलयालम भाषा इसको 2013 के अंदर और ओडिसी को शास्त्रीय भाषा ये 2014 के अंदर घोषित किया। यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि सबसे नवीनतम शास्त्रीय भाषा कौन सी है, तो ये हो जाएगी ओडिया।
और यदि पूछे कि सबसे पुरानी शास्त्रीय भाषा या फिर सबसे प्राचीन शास्त्रीय भाषा, ये हो जाएगी तमिल, जिसको सन 2004 के अंदर इसमें शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली पनडुब्बी पर्यटन सुविधा किस स्थान पर शुरू की जाएगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुजरात के अंदर। और यह पनडुब्बी गुजरात के अंदर जो द्वारका है यहाँ पे इस सेवा को शुरू किया गया है। यानी कि जो द्वारका है यहाँ पे समुद्री जीवन का पता लगाने के लिए पर्यटकों के लिए एक पनडुब्बी सेवा इसको शुरू किया गया है गुजरात राज्य के द्वारा। और यह जो प्रोजेक्ट है यह लगभग लगभग अक्टूबर 2024 तक इसको पूर्ण रूप से संचालित किया जाएगा। और यह पनडुब्बी यदि बात की जाए पानी के कितनी नीचे तक जाएगी तो यह 100 मीटर अंदर तक जाएगी, यानी कि गहराई के अंदर पानी की सतह से 100 मीटर गहराई तक ये जाएगी। यहीं पे यदि गुजरात की बात की जाए तो गुजरात के वर्तमान के अंदर सीएम कौन है? भूपेंद्र बघेल। तो भूपेंद्र बघेल यहाँ के सीएम है। और यदि गवर्नर की बात की जाए तो यह है आचार्य देवव्रत, ये हो जाएंगे यहाँ के गवर्नर। यदि यहीं की यदि राजधानी की बात की जाए यानी कि कैपिटल की बात की जाए तो यहाँ की कैपिटल हो जाएगी गांधीनगर। तो गांधीनगर ये यहाँ की कैपिटल है। चलिए यहीं पे बात कर लेते हैं कि भारत की पहली परमाणु पनडुब्बी जिसका नाम क्या था, आईएनएस अरिहंत। और प्रोजेक्ट एक 75 था, इसके तहत 6 स्कॉर्पियन क्लास के सबमरीन बनाई गई थी। इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है। एक तो है INS Kalvari, INS Khanderi, INS Karanj, INS Vela, INS Vagir और एक है आईएनएस वागसीर। ये टोटल 6 स्कॉर्पियन क्लास की सबमरीन थी। और देश का पहला एंटी सबमरीन शिप की बात की जाए तो यह था आईएनएस अर्नाला। तो आईएनएस अर्नाला यह हो जाएगा देश का पहला एंटी सबमरीन शिप। तो ये था आज का हमारा एक इंपॉर्टेंट वीडियो। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही हमारे YouTube channel Study147 को Subscribe कीजिए ऐसे ही लेटेस्ट स्टडी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। जल्द ही मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।